प्रिवेस वीडियो में हम लोग बात कर चुके हैं आयोडियो में लास्ट वीडियो में हमने आयोडियो में के साथ में ये भी जाना था कि एक कि आयोडिमेटरी इस साथ अयोडियो में टॉपिक है एक गएंड़न इसकोली सeco क्यों अपयोडियो में लायोडियो में लिए तो आपका iodimetry है, अगर iodine आपकी indirect way to use की जा रही है, तो आपका iodimetry है, ठीक है आई užडी आटरी के बारे में हैं पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं, बात करते हैं iodimetry के बारे में यह वाला portion उम्लों विस्कस कर चुके हैं अगर आयोडम आयटली की बात करूँ तो आयोडम आयटली आपका एक indirect titration है जहाँ पर आपकी iodine direct use नहीं होगी मतलब आप direct iodine का solution यूज नहीं करोगे लेकिन iodine क्या होगी आपकी participate करेगी titration में ठीक है? titrant यहाँ पर आपका sodium thyosulfate होगा लेकिन यह sodium thyosulfate आपकी liberated iodine के साथ में ठीक है? liberated iodine के साथ में reaction करकी क्या करता है? titration को carry forward करता है अगर आप principle की बात करता हूँ तो principle में लिखा है the titration in which liberated iodine is titrated with standard solution of sodium thyosulfate ठीक है? iodine reaction करेगी sodium thyosulfate के साथ में अब जो यह liberated iodine है यह कहाँ से आई? यहाँ पर आप यूज करते हो potassium iodide ठीक है? potassium iodide क्या होगा? iodine का formation कराईगा अगर आपको यादो मैं यह आपको types of redox staturation के जिब वीडो बनाई थी ठीक है? उसमें मैंने आपको बताया था कि जो आपका iodine battery होता है वहाँ पर आपकी यानिके जो आपका direct होता है iodine battery होता है वहाँ पर आपकी iodine work करती है as a as a oxidizing agent ठीक है? लेकिन यहाँ पर यह work करती है as a reducing agent ठीक है? ठीक है? सबसे पहले गर आप principle की reaction देखते हो तो आपको confusion create होगा क्योंकि यहाँ से यहाँ पर जाने पर iodine का क्या हो रहा है? reduction हो रहा है ठीक है? जब iodine sodium thiosylvate के साथ में reaction करती है तो यह convert ही जाती है sodium iodide में और आप simple और सकते हों यहाँ पर इसकी concentration इसकी oxidation number क्या है? 0 क्योंकि आपको पता है कोई भी ऐसा atom जिसके अंदर सेम element हो चाहे हो CL2 है I2 है BR2 है उसकी oxidation number 0 होती है लेकिन यहाँ पर इसकी oxidation number है minus 1 अगर मैं iodine की बात करता हूँ चुकि sodium के पास क्या है? plus 1 तो इसकी minus 1 यानिकि निगेटिव बढ़ रहा है 0 से निगेटिव बढ़ गया तो मतलब इसका reduction हो आए ठीक है? अब इसका reduction हो आए तो यहाँ पर तो यह reducing agent के तरह परक नहीं कर सकती क्योंकि reducing agent कोन है? sodium thyservate यह oxidizing agent के तरह भीएव कर रही है लेकिन वहाँ पर मैंने ऐसा क्यों गोना था? उसके बारे में बात करते है अगर आप direct titusर को देखते हो तो direct titusर में क्या होता है आपका iodine आपकी reaction करती है reducing agent के साथ में reducing agent के साथ में और क्या करती है यह iodide या फिर tri iodide iron का निर्मान करती है यह आपने देखा था पिछली वीडियो में तो यहां से यहां तक जाने में इसका क्या हो रहा है reduction हो रहा है तो मतलब यहां पर oxygen agent की तरह काम कर रही है समझे लो बात को अगर आप बात करता हूँ indirect की यानि के iodometry की जो हमारा topic है यहां पर क्या होता है आप direct iodine use नहीं कर रहे हो जहां पर आप use करते हो potassium iodide ठीक है और यह potassium iodide reaction करता है oxidizing agent के साथ में और यह क्या करता है आपके iodine का निर्मान कराता है ठीक है? iodine आपकी बनती है तो यहां से यहां पर जाने पर क्या हो रहा है oxidation हो रहा है क्योंकि यहां पर minus बने है यहां पर zero है इस चीज़ को लेकि वो point बोलागा ठीक है? बात करते हैं फ्रिंग्जिबल के बारे में आप से भी जान चुके है iodine liberate होगी sodium thiosulfate के साथ में reaction करेगी in the presence of star solution ठीक है? और आपका iodine करभड हो जाएगी sodium iodide में ठीक है? इस इस इता प्रिंचिपल ओफ अगर है बात करता हूँ preparation की how can we prepare sodium thiosulfate solution because sodium thiosulfate is our titrant तो हम यहाँ पर बनाएंगे 0.1 model sodium thiosulfate solution इसके लिए हम क्या देएंगे 25 gram sodium thiosulfate लेंगे 0.2 gram sodium carbonate लेंगे और इन दौरों को हम डिजोल कर देएंगे 1000 ml वाटर में यानिके 1000 ml वाटर में समझे लेंगे सिंपल सा है 25 gram sodium thiosulfate यानिके Na2SO3 और 0.2 gram आपने क्या लिया है sodium carbonate ठीक है इन दौरों को आपको मिक्स कर देना है 1000 ml वाटर में तब जाकर आपका क्या मनेगा 0.1 molar sodium thiosulfate तयाद हो जाएगा ठीक है preparation सिंपल है अब बात करते है standardizing की तो यहां पर हम ले रहे है potassium bromate KBR O3 इसका हम potassium bromate potassium iodate ठीक है इन दोनों के साथ में करा सकते है और भी आपके compound है लेकिन यूजवली इसके साथ में miscustionation करा सकते है तो यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले KBR O3 का 0.2 gram लेंगे conical plus की बात कर रहा हूँ और उसमें हम क्या करेंगे 250 ml water dissolve करेंगे यानि कि इस 0.2 gram को diosomil water में हम लोग अच्छे से dissolve कर लेगे dissolve करने के बाद हम इस में से इस diosomil में से 50 ml अलबी निकाल लेगे उस 50 ml में हम क्या करेंगे 2 gram 2 gram potassium iodide एड करेंगे और 3 ml of 2 molar HCl solution एड करेंगे क्या कि हमने सबसे पहले हमने 0.2 gram क्या लिया potassium bromate उसको हमने 250 ml water में dissolve किया उस 250 ml में से हमको 50 ml लेना है और इस 50 ml में हमको 2 gram potassium iodide एड करना है और 3 ml एड करना है 2 molar HCl solution तब जादर आपका ये पुरा तयार होगा ठीक है तो आपके पास में KBR तब तक करानी है जब तक आपका ब्लीव कलर डिसेप्यर न हो जाए होगा क्या आपका आपने यहाँ पे potassium iodide लिया है आपने यहाँ पे HCl लिया है ठीक है और आपने यहाँ पे KBR O3DR याईनि के potassium bromate लिया है जब यह तीनों reaction करते हैं तो इस process में आपका iodine का formation होता है जो मैंने आपको बुना था liberated iodine तो यहाँ पर आपके iodine liberate हो रही है यह iodine क्या करेगी तब जाकर sodium thaiosalpate के साथ में reaction करेगी ठीक है सबसे पहले KBR O3 का क्या होगा BR2 में formation होगा फिर यह BR2 KI के साथ में reaction करेगा यानि कि I- के साथ में फिर BR2 convert हो जाएगा BR- में यानि कि इसका reduction हो जाएगा और यह convert हो जाएगा iodine में इसका oxidation हो जाएगा तो यहाँ पर यह as a reducing agent बरक कर रही है ठीक है तो इस तरीके से आपका क्या हो रहा है इस conical plask में reaction होगी चुकि आपने star solution डाला है ठीक है और आपके conical plask में क्या है iodine पहले से मुझूद है ठीक है अब star solution blue color देता है iodine के साथ में ना कि sodium iodide के साथ में तो जैसे जैसे iodine आपके convert होती जाएगी sodium iodide में वैसे वैसे आपका blue color भी क्या होगा दिरे जिटें disappear होता चला जाएगा एक point S आएगा जहाँ पर यह blue color completely disappear हो जाएगा ठीक है वही आपका क्या होगा end point होगा I think क्या आपको सहन में आ गया है मैं simply बता देता हूँ Durate में आपका क्या है sodium thiosylvate solution है Na2S2O3 है और conical plast में आपका क्या है KBRO3 solution है जिसमें आपकी iodine परजेंट है यह sodium thiosylvate इस iodine के साथ में reaction करके इस iodine को क्या करेगा reduce करेगा किसमें sodium iodine में जब तक iodine परजेंट रहेगी तब तक conical plast का color blue maintained रहेगा जैसी iodine completely convert हो जाएगी याई कि reaction complete हो जाएगी तब आपका यह blue color deceptor हो जाएगा This is the end point of this reaction ठीक है तो यह तो हो गया experimental work अब हम बात करते हैं equivalent factor की क्योंकि calculation करनी है तो equivalent factor यहाँ पर होता है each ml of 0.1 molar sodium thaiosulfate जो कि आपका titanate है यह कितने gram potassium bromide को potassium bromide को क्या करता है आपके diet rate करता है तो उसका amount आपका है 0.002784 0.002784 gram ठीक है यानिकि 1 ml potassium bromide में कितने gram है आपका 0.002784 gram you can easily calculate it आपको पता होना चाहिए कि potassium bromide का formula क्या है ठीक है देखो simple सागर मैं पता हूँ आपको 278.4 gram क्या होता है इसका formula होता है ठीक है और यह आपका होता है 1 molar के लिए इतने gram आप 1000 ml में डालोगे तो 1 molar बनेगा ठीक है अगर आप बात करता हूँ 0.1 molar के लिए तो 270.84 gram 9,000 ml यह 0.1 molar के लिए है ठीक है लेकिन यहाँ पर आपको क्या यह 1000 ml में है तो आपको 1000s को डिवाइड दरना पड़ेगा ठीक है तो आपका value आएगी this is 0.002784 gram तो this is the equivalent factor for this reaction कैल्गोरेशन के बात करते हैं वही formula है जो अभी तक हम यूज करते आ रहे हैं molarity of sodium thartal weight is equal to the weight of kb-r-o-3 यही के potassium bromate ठीक है कितना है आपका 0.2 gram तो यह 0.2 आपका यहाँ पर रखा जाएगा into expected molarity expected molarity आपके क्या है 0.1 molar है titration volume titration volume जितने volume पर आपका add point आया है वो volume आपके यहाँ पर रखे जाएगी यह आपके दो volume कोई सेम आजाए उसको माल लेगे या कोई 3 बार titration करके हम उसका average निकाल लेगे ठीक है and equivalent factor that is the 0.002784 gram ठीक है इन सभी को calculate करके हमको क्या मिल जाएगी standard normality of sodium thio sulfate got it standardization हमने किया example की बात करते है तो यह आपकी iodine iodometry आपका basically use होता है अगर मैं applications के बात करता हूँ तो यह आपका copper sulfate के लिए भी use होता है तो यहाँ पर हम एक्जामपल ले रहे है determination of copper sulfate by iodometry ठीक है तो copper sulfate का हम क्या करते हैं यहाँ पर determination करके देखते हैं अगर इसके principle के बात करता हूँ तो यहाँ पर क्या होता है determination of copper sulfate depends upon the instability of cupric iodide found by reaction between copper sulfate and potassium iodide ठीक है जब आप copper sulfate को डालते हो ठीक है इसके साथ में potassium iodide के साथ में तो in the presence of acetic acid copper sulfate plus potassium iodide in the presence of acetic acid यह आपका तर्वट हो जाता है cupric acid में किसमे? cupric acid में यालिके cui2 में यह cupric acid आपका instable होता है stable नहीं होता क्योंकि इसकी instability का ही फायदा होटा कि आपके आगर सकते हैं फता कर सकते हैं क्योंकि इस टेबल है तो आपके चलके यह टूटे का किसे में यह टूटता है आपका cuprous iodide में और iodine में क्योंकि आपके साथ में रेक्शन कर सकते हैं ठीक है जैसे के आपके देखा प्रिंसेबल में तो प्रिंसेबल का आज था determination of copper sulfate depends upon the instability of cupric iodide formed by the reaction between copper sulfate and potassium iodide this is the reaction in the presence of acetic acid यह unstable cupric iodide आपका convert हो जाता है यह decompose हो जाता है किसमे cuprous iodide में CUI में और free iodine में and this free iodine further react with sodium thai sulfate and reduced into sodium iodide ठीक है तो हम लोग इसी principle पर आगए है इसका यूज करते हुए तो इस mechanism पर यूज करेंगी if we talk about the procedure तो प्रोसेजर में आपके क्या है आपने तीन चीज़े देखी copper sulfate हम यूज करते है potassium iodide यूज करते है और acetic acid यहाँ आप आप आपने देखा तो हम तीनों का amount बता करते है तो copper sulfate हम लेते हैं एक ग्राम ठीक है बनेगा कितना है 0.1 molar जितना sodium thai sulfate जितना titrant होता है उतना ही titrant होता है तो एक ग्राम copper sulfate लेंगे 50 ml water में उसको dissolve कर देंगे फिर इस mixture में हम लोग add करते हैं तीन ग्राम four takes of iodide और उसके निदर डालते हैं पांच ml acetic acid तो इस तरीके से आपका इस भी amount आपके dissolve करने के बाद में आपको प्राप्त हो जाता है 0.1 molar copper sulfate ठीक है अब इस copper sulfate solution का जो कि आपका कहां पर होगा आपके conical flask में इसका हम tight lesson कराते हैं किसके साथ में sodium thylosulfate solution के साथ में यानि के आपका यहाँ पर again burate में कौन होगा sodium thylosulfate होगा और conical flask में कौन होगा copper sulfate होगा ठीक है अब यह copper sulfate नहीं है इस copper sulfate से आपको क्या पर आप्त हो रही है iodine प्राफ्ट हो रही है जैसे कि यहाँ पर था तो आपका potassium bromate लेकिन finally आपको liberated iodine प्राफ्ट हो रही थी ऐसे ही आपका copper sulfate है यहाँ पर आपको भी liberated iodine प्राफ्ट होगी यह iodine reaction करे कि किसके साथ में sodium thylosulfate के साथ में तो यह जो आपने conical flask तयार किया है जिसमें आपका 1 gram copper sulfate है 50 ml water है 3 gram potassium iodide है और 5 ml acetic acid है इस conical flask के reaction आप कराते हो किसके साथ में 0.1 molar sodium thaiow sulfate के साथ में ठीक है और साथ में क्या डालते हो आप लोग starch solution ठीक है यह क्या है आपका indicator है और indicator कहाँ पर डालता है conical flask में तो copper sulfate solution में आप क्या डालतोगे starch solution डालतोगे इन दोरों के बीच में आप reaction कराओगे reaction कराने के बाद में क्या होगा आपका blue color जब तक disappear नहीं हो जाता तब तक आप reaction को करे फारोड करते रहोगे क्योंकि जो यह iodine बनी है यह sodium thyserpate के दवारा reduce की जाएगी जब यह completely reduce हो जाएगी मतलब reaction complete हो चुकी है और वहाँ पर जो blue color बड़ा था इस iodine और star solution की बज़े से वह आपका disappear हो जाएगा ठीक है इसमें एक extra step भी लिखा है आपका जैसे की fan blue color remains ठीक है जब तक आपके iodine डाएगी देरे देरे आपकी हलका-लका blue color रहेगा फिर हम क्या करते हैं इस reaction को थोड़ा speed से करने के लिए बढ़ाने के लिए ताके iodine आपकी completely liberate हो सके और reaction कर सके हम यहाँ पर ponical flask में 2 gram potassium thioside फिर यह क्या करता है completely इसको iodine में convert करता है और iodine completely reaction कर लेती है कि sodium thiosulfate के साथ में और finally जो blue color generate हुआ है iodine की वज़े से वह आपका dissipate है यहाँ तक iodine है आपकी blue color रहेगा iodine आपकी इसमें convert हो जाएगी तो कोई color नहीं रहेगा color dissipate हो जाएगा तो आपका है 0.02497 gram ठीक है each ml of 0.1 molar sodium thiosulfate is equivalent to 0.02497 gram of copper sulfate got it इसको हम use कर सकते हैं कि determination कर रहे हैं percentage purity पता करने में percentage purity का formula क्या होता है आप लोग सभी जानते हो तो वहाँ पर यह value आपके काम आएगी and you can easily calculate the percentage purity or percentage of copper into the copper sulfate got it this is all about the titration of iodine using indirectly that means iodometry यह आयोड़ाइटर के बारे में जहां पर हमने principle की बात की principle में हमने कहा देखा कि आपका sodium thiosulfate liberated iodine के साथ में reaction करता है और उसको reduce कर देता है sodium iodide में यह principle था preparation में हमने जागिया 0.5 अबर कुनाया जहांके हमने 25 ग्राम sodium thiosulfate लिया 0.2 ग्राम sodium carbonate लिया 1000 ml में dissolve किया और आपका यह थियार फिर हमने इसको standardize किया potassium bromate के साथ में potassium bromate के solution के लिए हमने 0.2 ग्राम potassium bromate लिया आपका 200 ml water में dissolve किया इस 10 ml में 50 ml निकाता और उस 50 ml में 2 ग्राम potassium iodide डाला और 3 ml हमने HCL डाला जिसकी molarity कि इनी है 2 molar इसका टाइट्रेशन कराया हमने इस solution के साथ में तब तक टाइट्रेशन कराया जब तक blue color desert पर नहीं हो गया यहां पर आपका end point आता है यहां पर आप unit reading note करते हो 2 same volume ले सकते हो या 3 बार repeat करके titration को average निकाल सकते हो Equaline factor की बात करते हैं तो आपका है 0.002784 gram ठीक है यह आपका यहां पर रखा जाएगा इस formula में इस formula से आप रोग इसकी standard molarity पर आप्ट कर सकते हो आगे हमने example के बात किया है तो हमने copper sulfate का determination किया है इसका principle क्या होता है कि आपका एक cupric iodide बनता है ठीक है जो कि आपका cupric iodide कब बनता है जब copper sulfate और potassium iodide reaction करते हैं तो cupric iodide का फाइदा मुटाते हैं क्योंकि वह instable होता है और ADSL के decompose होता है cuprous iodide में और free iodine में and this free iodine further react with sodium thai sulfate solution that is the standard solution ठीक है और यह क्या करेंगे आगे चलके reduce हो जाएगी इससे हमको सेम बही reaction देखनों को मिलेगी तो यहाँ पे है यहाँ पे जब तक iodine थी blue color रहेगा जब iodine आपकी reduce हो जाएगी सेम यहाँ पर होगा सेम यहाँ पर होगा ठीक है क्योंकि यहाँ पर जाएगी आपकी बन रही है जब तक कॉनिकल फलास में रहेगी कॉनिकल फलास की blue color कर रहेगा जैसे ही वह आपकी sodium thaios रफेड के दवारा completely reduce कर दी जाएगी sodium iodide में तो आपका blue color disappear equivalent factor के हमने बात की 0.02497 किसका होता है copper sulfate का होता है each ml of for each ml of 0.1 molar sodium thaios sulfate ठीक है this will be used in the calculation of the percentage purity of copper sulfate by using the formula of percentage purity you all know very well about it जहाँ पे आपका application से लिखी है कि आपका यह कहा कहा पर use हो सकता है तो आपका अगर में बात करता हो तो यह use होता है in the SAO of anhydrous sodium sulfite में ठीक है dichloral ferazone में ठीक है this is a drug sodium metamy sulfite इसके हैसे में हो सकता है chloramine chlorinated lime copper sulfate etc इन सभी compound के कापड़ों कि अपड़ों कि उ सकता हो it